हेलो फ्रेंड मेरी किचन में आपका स्वागत है सभी को हैपटीवाली आज दिवाली है तो सब लोग अपने घर में तरह-tरह की तैयारिया कर रहे हैं दिवाली तो सबका बहुत वेफोरेत फेश्टिबल है सभी को पसंद है मुझे तो बहुत पसंद है और आज के दिन क्या होता है, खास, जैसे कुछ खास होता है हर फ्रेस्टिबल में, तो इस फ्रेस्टिबल में क्या है कि हम लोग सूरन की सबजी खाते हैं, जो कि कहते हैं कि आज के दिन खाया जाना चाहिए, अच्छा माना जाता है, सुब माना जाता है, तो मैं बस सूरन की स आज के दिन खाने से बहुत ही अच्छा माना जाता है, तो यह मैंने सुरन को बड़े बड़े पिसेज में कटकर लिए हैं, और यह है आमचूर पावडर घर का बना हुआ है, और यह है प्याज कटे हुए 4 पाँच, यह तिश्पक्ता गाश आपकी होई लेसन और यह है हरी मिर्च, हल्दी पाउडर, जीरा और मेथी दाना और यह है सबजी मसाला इन सबी चीजों से हम मनाएंगी सूरं की सबजी जो बहुत ही यम्मी बन के तयार होता है और बहुत ही रिच होता है बहुत ही टेस्टी लगता है तो चलिए मैं इसका वीडियो शुरू करती हूँ बनाना और यह मैंने इंडिक्स में कराई में तेल रख दिया है तेल जो हमारी है मैंने पहले से ही रख दिया था दो तेम मिनट पहले गरम हो गई है और यह जो सूरं है कटे हुए इसको मच्छे से इसको खुब बढ़िया ब खुब करने से क्या होता है कि बहुत लोगों थे सिर्ण खाते तो कहते हैं हमारा गला जल रहा है गला कट रहा है और कि हम्च्छू पॉडम लाने से क्या होता है कि गले में जो होता है जो कटता है जलता है वो नेन होता और ये इसकी सब्जी बहुत ही फाइदे मन्द मानी जाती है क्याता है कि हल्प के लिए बहुत अच्छा होता है तो इसलिए मैंने कहा चलो आज आपके साथ मैं दिवाली में स्पेसल सुरंती सब्जी शेयर करती हूं इसका वीडियो देखे ये जो फिरन हमारा बहुत हो रहा है फ्राइक करने में थोड़ा साइन रगता है तो कि आप बिल्कुल भी जबडाये गानी वीडियो पूरा मेरा आंक तक देखेगा बहुत की जमनी बनके टेस्टी तयार होता है आप चाहों तो दिवाली पे भी मतलब हमेशा खा सकते हैं लेकि दिवाली पे के सब्सक्राइब लोग सब्सक्राइब बनती है तो इसलिए मैं आज दिवाली पे बना रहती हूं लिखे कैसे चाही होता है जब से हमारी सुर्ण चाही हो रही हूं तो तक समय चलिए इसका पेस्ट बना लेते हैं मसाला के यार करने के लिए मैंने जागने आमचील बॉर्डर बना था इसी जाओर में लिखते में प्याम दाओ दोगी खुड़े के खुड़ा समय सब्सक्रा बेने के निकाल दोगी हूं और यह जो लेक्सन है हमी में अच्छे है क्या है कि खुड़ी से सब्सक्राइसी हनारी है चरपटा जिसमें नमा खट्टा और तीखा सब लिख जाएगा पिरवल बहुत ही यम्मी बन के लेडी होता है तोड़ा सा जीरा डाल दोगी है उन सबीका एक अच्छा पेस्ट तया करेंगी यह में त्याज और मेस्चिका पेस्ट बनाके तया कर दी हूं बहुत ही अच्छी कुछ बूआ रही है कि मसाले की इसको में ढब दूगी अभी हम आपके तुरन को अच्छे से प्राई कर दें सुरन जो है मारा फ्राई हो गया है अब हम इसे बॉल में निकाल देंगे थोड़ा तक क्या है मैं बीच बना रहें तिसलिए थोड़ा ओईली है और इसकी सब्जी जब तक मसाले दार इंदम चपटी ना हो तो मजा नहीं आता करें बिच देंदम महने काल दिया है उफस दिघुब इंदम और जगी स्रूरन को मैंने बाल में निकाल दिय है अब ही यह जो आयल है ह 25 निकाल देंगे 60 निकान देगे ये मेनेस में मेथी दाना डाल दिया है, ये कड़ी हुए प्याद है, तीछ पत्ता है, इन सभी के सच्छा स्राइपर दूनी, वोल्डें ब्राउन होने कर, बहुती यंभी, बहुती तेस्टी चट्पती इदम मसालेदार सब्जी बन की तैयार होती है, फुरून की, उस तरीके से जैसे मैंने बनाया है, तो आप प्लीस अपने खाल में ये मेरा वीजियो देखतेगा, प्लीस जरूर चाहिएगा, आपको बहुती परसम दाएगा, प्याज जो हमारा हो गया है, इसमें हम थोड़ा सा हल्डी लादेंगे, चमच, जो भी हल्का साथ तुन देंगे, अलगे जो हमने पेस्ट बनाया था मसाला, प्याज और मिश्ची लैसन का, थोड़ा सा जीर डाला था, आपको बताने सकते मसाले की, अब ये मसाला जो है, हम एक मिनट दख देंगे, मसाला मारा अच्छी से हो जाएगा, तो उसके बाद इसमें, मैं अपने बाकी मसाले और सब्जी एक करूंगे, मसाले जो है, हो गए हमारे, अब हम इस पच्छा से चलाएगे, ये देखिए, मसाले दन तेल छोड़ दिया रहा है, मैंने एक दो मिनट पले से पकने पले छोड़ दिया था, अब ये जो हमारे प्राई की हुए हुए तुरन है, इसमें डालके अच्छे से चला देंगे, ये आमचूप पॉडर है, अच्छे से मिला देंगे, अच्छे से अच्छा हुए, चीर के घर में तेयर किया है, आमचूप पॉडर, आप चाहे मार्केट से लेके डाल सकते हो, किसी भी किरानी की दुकान में आपको आसाने से आमचूप दिल जाएगा, अब इसमें पाने टाल दूंगी, इदम शादी वाली जैसे शादी में बनते हैं, और किसी भी फ्रेस्टिबल में बनाओ, इसी तरीके से मैंने बनाया है, घर में बना इदम रिच है, इदम चेपटा है, इस तरीके से आप बनाओगे तो बहुत ही यमनी लगेगा, मैंने इसमें थोड़ा सा पानी ज्यादा इसलिए डाला है, क्योंकि इसको अभी पकाऊंगी तो थोड़ा पानी जो है जल जाएगा, और मैं इसमें थोड़ा नमक डाल देती इस टेस्ट के कॉर्डिंग, मैंने इसमें नमक डाल दिया है, क्योंकि मैं ये 7-8 लोगों के लिए बना रही हूँ, थोड़ा आप जिस इसाब से बनाओ जितने लोगों के लिए, उसी इसाब से टेस्ट के एकॉर्डिंग नमक डालिएगा, और सबजी में पानी डालिएगा, इसको मैं पत्ने के लिए 4-5 हुनट के लिए छोग देती हूँ, सबजी देखे हमारे इतना बलने लगी है, बहुत ही अच्छी खुजबू आ रही है, अभी मैं इसमें फाइनली ये सबजी मसाला है, इसको आड़ कर दूँगी, जैसे कि मैंने आपको बताए कि आज दिवाली है तो मैं थोड़ा रिच बना रही है, और जितना इसमें मसाल आज डालो, आए डालो तो उतना ही टेस्टी बनता है, हमारी जो सबजी है, बन के दम सुरन वाली रेडी हो गए है, इसको एक मिनिट के लिए और धपूंगी, उसके बाद मैं इसे वाल में निकाल दूँगी, सबजी बन के रेडी हो गया है, यास को आपकर तूँगी, और सबजी को इस जोखार दूँगी, गरमा गरम हमारा इदम चटपटा मसाले दाथ ओल की सबजी बन के रेडी हो गई है, बेंकों सब्जी को ऐल पूलते है, और हमारी जोखाहा सूरन तोूसकी सबजी बनके रेडी हो गई है, अगर आपको मेरा वीडियो पसान्ध आया तो प मेरे चैनल पर कमेंट भी करिएगा